ठीक है, पाकिस्तान बोलता है हम मुसलमान हैं, हम भी मुसलमान हैं, लेकिन पाकिस्तान के लोगों आपसे मैं इतना ही बोलता है, जो आपके ये खुद गर्ज पॉलिटिशियन है, उन्होंने आपको लूटा और लंदन ने लिया पैसा, तो आप भूखे मर रहे हैं, तो हम क्यों आ जाए आप, आप लोगों के साथ? हम हिंदू का अपना मजहब है, वो पाले, तो नफरत क्यों करें हम?
जय हिंद दोस्तों। दोस्तों भारत दुनिया के सबसे शक्तिशाली संगठन का अध्यक्ष बन चुका है और इस चीज को लेकर पाकिस्तानी media में काफी हलचल मची हुई है। असल में ये वही संगठन है जहां पर पाकिस्तान का दूर दूर तक कोई नाम नहीं है। इस संगठन में दुनिया के सबसे शक्तिशाली देश सम्मिलित हैं, चाहे वो इकोनॉमी के लिहाज से हो, पॉपुलेशन के लिहाज से हो, क्षेत्रफल के लिहाज से हो या अपनी शक्तियों के लिहाज से हो। अब पाकिस्तान में इस चीज का हल्ला मचा हुआ है कि भारत कहीं इस संगठन में पीओके का मुद्दा ना उठा दे, और यदि भारत पीओके का मुद्दा उठाता है तो पाकिस्तान वहां पर पूरी तरह से कमजोर पड़ जाएगा। और ऐसे समय पर पाकिस्तान के जिगरी दोस्त टर्की और चाइना भी उसकी किसी प्रकार से कोई मदद नहीं कर पाएंगे।
वहाँ पर वो 20 कंट्रीज़ को बुलवा रहे हैं, उनके जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं उन्हें बुला रहे हैं, डेवलपमेंट के काम कहते हैं कि करने जा रहे हैं। क्या कहना चाहेंगे इस पर?
सर बात यह कि सारी दुनिया को पता है, जिसकी कंपेन वगैरह चलती रही है कि कश्मीर के साथ ज़्यादती हो रही है, वहाँ बड़े जुल्म सितम किए गए उन्होंने, वो ज़्यादतियाँ की हुई हैं। अब उस पर पर्दा डालने के लिए छोटे मोटे काम करवा के दिखाना चाहते हो जी मैंने काम किए हैं, यहाँ पे ऐसा कोई इशू नहीं है।
छोटे मोटे नहीं, डैम बना रहे हैं वो वहाँ पे, रेलवे।
सर वो जो भी वो भी जो भी करना है ना, वो डैम बनेगा फ़ायदा उन्होंने अपने आप को लेना है।
अच्छा, तो वहाँ कश्मीर की आवाम को फ़ायदा नहीं?
कश्मीर के अवाम को वो कौन सा फ़ायदा दे रहे हैं, उन पर तो जुल्म हो रहा है। फिर उसके बाद हमारे इस मुल्क को देखें, हमारे इदारे भी हैं, <clears throat> हमारी हुकूमतें भी हैं, इतनी सारी पार्टी हैं, सिर्फ खोखले नारे चलते हैं उनके।
ठीक है, नारे चलते हैं बिल्कुल।
और
ये ये हमारे ऊपर बात आती है कि हम नारा ही सिर्फ लगाते हैं।
वो जो कर रहा है वो उसका कौन मुखालफत करे कि भाई तुम जो करने वाली बात है वो बात को नहीं कर रहे हैं।
ठीक है,
ये हमारा हमारा हिस्सा है, ये हमारा है, इसका फैसला नहीं हुआ। तुम कहते हो ये जो काम करके दिखाना चाहते हो ये मेरा है, वो अपना हक जता रहा है।
एक तरफ आप कह रहे हैं अभी फैसला नहीं हुआ, एक तरफ आप कह रहे हैं हमारा है ये एक <laughs> मतलब आ, नहीं नहीं आप
ये चीज़ यही चीज़ है उनकी। सर फैसला तो ये ना कि ये हम मैंने तो नहीं करना, आपने तो नहीं करना।
हाँ मैंने भी नहीं।
पाकिस्तान की आर्मी चीफ से लेकर उनकी गवर्नमेंट तक को इस चीज़ की चिंता सता रही है कि अगर उनके हाथ से पीओके निकल जाता है और पीओके पूरी तरह से स्वतंत्र हो जाता है तो फिर बलूचिस्तान भी अपनी आज़ादी की मांग और भी तेज़ी से करने लगेगा। और यदि फिर ऐसे में पाकिस्तान बलूचिस्तान को आज़ाद नहीं करता तो बलूचिस्तान के लोग पाकिस्तान के लोग पर हल्ला बोल देंगे और जंग शुरू कर देंगे। और ऐसे टाइम पर भारत बलूचिस्तान का पूरी तरह से सपोर्ट करेगा और पाकिस्तान फिर से एक बार पूरी तरह से अकेला पड़ जाएगा। पीओके के साथ साथ बलूचिस्तान भी पाकिस्तान के हाथ से निकल जाएगा।
इसी कश्मीर का एक पार्ट है पाकिस्तान के पास, जिसको वो आज़ाद कश्मीर बोलते हैं, उनको वो हुकूक मिले हैं बेचारों को, वो हमारा हिस्सा है। उनसे भी हम यही गुजारिश कि आओ भैया हम मिलकर चलेंगे, उधर क्या करना है, छोटा सा मुल्क है, ठीक है, पाकिस्तान बोलता है हम मुसलमान हैं, हम भी मुसलमान हैं, लेकिन पाकिस्तान के लोगों आपसे मैं इतना ही बोलता है, जो आपके ये खुद गर्ज पॉलिटिशियन है, उन्होंने आपको लूटा और लंदन ने लिया पैसा, तो आप भूखे मर रहे हैं, तो हम क्यों आ जाए आप, आप लोगों के साथ? हम तो यहाँ से निकाल रहे हैं ये करप्शन वालों को, तो आप तो बिठा रहे हैं जो करप्शन किया है, जिन्होंने गरीबों का पैसा खाया है। वही दास्तान यहाँ कुछ पार्टियों ने, पॉलिटिकल पार्टियों ने चलाए हैं। दुनिया में सबसे बड़ा जमहूरी मुल्क हिंदुस्तान है, ना कौन करेगा? हिंदू का अपना मजहब है, वो पाले, तो नफरत क्यों करें हम आपस में? क्यों नफरत करें? नफरत नहीं है।
पीओके के बारे में यहाँ के लोग क्या सोचते
मैंने यही बोला ना आपको, बोला वो भी हमारा जिस्म का एक पार्ट है।
मतलब हिंदुस्तान का पार्ट है कि क्या लगता है?
जब मैं बोला मैं भारत मेरा है, इसका क्या मतलब है?
हाँ, वो भी पार्ट है।
जब भारत खुद बोलता है कश्मीर हमारा ताज है, इसका क्या मतलब है?
हाँ,
वो हमारा ही एक पार्ट है ना, एक जिस्म का।
वो भी तो बोलते हैं मेरा ताज है।
हाँ, तो उसको भी पार्ट से ही मिलना है ना। मतलब ये मान के चलिए कि चार पार्ट है, तीन पार्ट इधर ही है, एक पार्ट उधर है, हम चाहते हैं वो एक पार्ट भी इधर ही आ जाए, जिसको आप पीओके बोलते हैं।
अब पाकिस्तान के आर्मी चीफ की भी दुनिया भर में और स्पेशली पाकिस्तान में काफ़ी ज़्यादा बुराइयां हो रही हैं, क्योंकि इनके कार्यकाल में ही भारत ने दो दो बार पाकिस्तान को वार्निंग दे दी है कि वो पीओके को भारत में मर्ज कर लेंगे। सबसे पहले भारत के होम मिनिस्टर, फिर भारत के डिफेंस मंत्री, अब भारत के आर्मी चीफ ने भी यह कह दिया है कि हम पीओके को कैप्चर करने के लिए पूरी तरह से तैयार हैं। खैर, पाकिस्तान की इस कमजोरी पर आपका क्या कहना है, आप मुझे नीचे कमेंट में जरूर बताइए। एंड वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाइए।